Hello guys, RSSB के लिए डिक्टेशन नंबर 110 स्टार्ट होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। गांव भारतीय सभ्यता कोमा संस्कृति की रीढ़ और परंपरागत केंद्र रहे हैं। स्टॉप। आज बीसवीं सदी के इस अंतिम चरण में भी भारत को गांव संस्कृति और कृषि प्रधान देश ही माना जाता है। स्टॉप। वास्तव में विशुद्ध भारतीय सभ्यता कोमा संस्कृति का जन्म आश्रमों कोमा वनों और गांवों में ही हुआ है। स्टॉप। आज भी उस सभ्यता कोमा संस्कृति को जो थोड़े बहुत अंश बचे हुए या सुरक्षित कहे जा सकते हैं कोमा वे गांवों में ही दिखाई देते हैं। स्टॉप। इन मूल बातों को पहचान कर महात्मा गांधी ने बहुत पहले कह दिया था कि गांवों के विकास और उन्नति के बिना भारत की स्वतंत्रता का कोई अर्थ नहीं होगा। स्टॉप। भारत की स्वतंत्रता को वास्तविक और व्यापक बनाने के लिए ही गांधी जी ने स्वतंत्रता आंदोलनों को ग्रामोन्मुख बनाया था। स्टॉप। गांवों के निवासियों को जागृत करने के लिए साबरमती और सेवाग्राम जैसे आदर्श ग्राम तो स्थापित किए ही थे। स्टॉप। तालीमी संघ कोमा बुनियादी शिक्षा जैसी कुछ शिक्षण संस्थाएं भी स्थापित की थी कॉमा ताकि ग्राम जन शिक्षा प्राप्त कर एक तो अपना महत्व कोमा अपने अधिकार और कर्तव्य पहचान सके कॉमा दूसरे राष्ट्रीय विकास धारा के साथ जुड़ सके। स्टॉप। वे शिक्षा प्राप्त कर कृषि आदि के उपयोग के लिए सभी प्रकार के सुधरे साधन भी अपना सके। स्टॉप। जिससे गांव संस्कृति प्रधान भारत वास्तविक स्वतंत्रता एवं सुख समृद्धि का अनुभव कर सके। स्टॉप। पर क्या स्वतंत्रता प्राप्ति के 50 वर्षों बाद भी ऐसा संभव हो सका है? स्टॉप। खेद के साथ नहीं ही कहने की बाध्यता आज भी बनी हुई है। स्टॉप। पैरा। स्वतंत्रता प्राप्ति से पहले भारतीय गांव शिक्षा के नाम पर प्राय अछूते और कोरे हुआ करते थे। स्टॉप। वहाँ शिक्षा का प्रचार प्रसार बहुत कम था। स्टॉप। पाँच दस गांवों में कहीं एक स्थान पर प्राथमिक स्कूल होता कॉमा जिसमें एक आध शिक्षक नियुक्त होता। स्टॉप। स्कूल प्राय खुले स्थानों कॉमा बड़ के बड़े पेड़ों के नीचे ही लगा करते थे।
स्टॉप कहीं कहीं कच्ची पक्की इमारतें भी होती स्टॉप पर वे लोगों का ध्यान बहुत कम आकर्षित कर पाते स्टॉप उसके बाद दस पंद्रह गाँवों में कहीं पर एक माध्यमिक स्कूल होता और बीस पच्चीस गाँवों में एकाध हाई स्कूल आदि का तो नितांत अभाव हुआ करता था स्टॉप वे बड़े बड़े शहरों में ही हुआ करते थे और वहाँ गाँव का शायद एक प्रतिशत बच्चा भी पढ़ने के लिए नहीं पहुँच पाता था स्टॉप शिक्षा के प्रति आज की सी जागरूकता भी तब नहीं थी स्टॉप एक प्रकार से यह मानसिकता बन चुकी थी कि पढ़ना लिखना समय को नष्ट करना है स्टॉप पैरा स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद शिक्षा के प्रति जागरूकता का उदय तो हुआ कॉमा परंतु आज तक इसे समग्र संपूर्ण नहीं कहा जा सकता स्टॉप गाँवों में आज भी शिक्षा के प्रति वह सम्मान विकसित नहीं हो पाया कॉमा जो नगरों महानगरों में दिखाई देता है स्टॉप वहाँ का संपन्न वर्ग ही प्राय बच्चों को शिक्षा दिला पाता है स्टॉप या निम्न वर्गों के महत्वाकांक्षी बहुत थोड़े लोग सही रूप में शिक्षा पाकर अपना भविष्य उजागर करना चाहते हैं स्टॉप क्योंकि वर्तमान शिक्षा प्रणाली साक्षरता और शिक्षित होने के दंभ के सिवाय व्यवहार के स्तर पर कुछ दे नहीं पाती कॉमा इस कारण वहाँ चारों ओर सुना जा सकता है कि क्या मिलता है पढ़ लिखकर स्टॉप छोरे छोरियों को अपनी पुश्तैनी काम धंधे करने की आदत ही बिगड़ती है स्टॉप कौन सा उन्होंने मजिस्ट्रेट बन जाता है स्टॉप मतलब कि वहाँ भी शिक्षा को रोजी रोटी से जोड़कर देखा जाने लगा है और वह सबको मिल नहीं पाती कॉमा अतः आज वास्तविक शिक्षा की ओर वहाँ की मानसिकता में जागृति आज भी नहीं आ पाई स्टॉप पैरा यों कहने को आज प्राय सभी स्तरों पर गाँव में भी शिक्षा स्थानों का विस्तार हो चुका है स्टॉप प्रारंभिक कॉमा माध्यमिक कॉमा उच्चतर माध्यमिक कॉमा स्कूल और कॉलेज भी गाँवों में या उनके आसपास उपलब्ध हैं स्टॉप प्रौढ़ शिक्षा का भी प्रबंध है कॉमा फिर भी अधिकांश ग्रामजन आज भी अनपढ़ और अशिक्षित हैं स्टॉप। वस्तुतः वहाँ तक संस्थाओं का विस्तार तो कर दिया है कॉमा पर व्यवस्था ठीक नहीं। स्टॉप। वहाँ के अध्यापक स्कूलों आदि में बहुत कम आते हैं। स्टॉप। वे अपने घर की खेती बाड़ी में व्यस्त रहते हैं। स्टॉप। बस वेतन लेने तो स्कूल आदि में आया करते हैं कॉमा आकर भी पढ़ाने में कम रुचि लेते हैं। स्टॉप। राजनीति और अपने अन्य धंधों में लगे रहते हैं। स्टॉप। परिणाम यह होता है कि अधिकांश छात्र प्राइमरी, मिडिल आदि से आगे नहीं बढ़ पाते। स्टॉप। बाकी के अधिकांश दसवीं बारहवीं तक चल पाते हैं कॉमा कॉलेजों तक बहुत कम पहुंच पाते हैं। स्टॉप। आर्थिक दुरावस्था तो इस कारण है ही कॉमा चेतना का भी सर्वथा अभाव है। स्टॉप। वहाँ भी शिक्षा को रोजी रोटी के साथ जोड़ दिया गया है। स्टॉप। वह भी नौकरियों से प्राप्त होने वाली रोजी रोटी साथ कॉमा न कि सुशिक्षित होकर खेती बाड़ी कॉमा पारंपरिक या नए उद्योग धंधे अपनाकर रोजी रोटी कमाने के सिवा। स्टॉप। पैरा। निश्चय ही गांव के जिन परिवारों ने समुचित शिक्षा की ओर ध्यान दिया है कॉमा प्रत्येक स्तर पर उन्होंने प्रगति भी की है। स्टॉप। आज शिक्षा के कारण ही ग्रामजन अनेक प्रकार की अच्छी नौकरियों में भी हैं और अपने उद्योग धंधों कॉमा परंपरागत कार्यों का नवीनीकरण कर या खेती बाड़ी का सुधार कर काफ़ी उन्नत भी हुए हैं। स्टॉप। पर अभी तक वैसा वातावरण नहीं बन सका। स्टॉप। जिसकी कल्पना गांधी जी ने की थी कॉमा या जिसके आलोक में गांवों में शिक्षा का विस्तार किया गया है। स्टॉप। इस प्रकार के वातावरण के निर्माण की बहुत आवश्यक है। स्टॉप। पैरा। जो हो कॉमा आज गांव शिक्षा के मामले में पहले से निश्चय ही काफ़ी आगे बढ़ चुका है। वहाँ का वासी शिक्षा का वास्तविक अर्थ और महत्व भी समझ रहा है। स्टॉप। अतः जिस प्रकार भारतीय गांव अन्य बातों में प्रगति कर रहे हैं वैसे शिक्षा क्षेत्र में भी होगा। स्टॉप। इस बात की निकट भविष्य में उचित आशा की जा सकती है। स्टॉप। स्कूल कॉलेजों में ग्रामीण छात्रों की बढ़ती संख्या एक सुखद लक्षण कहा जा सकता है। स्टॉप। ग्रामांचलों में स्कूल कॉलेजों का स्थापित होते जाना भी एक शुभ लक्षण ही कहा जाएगा स्टॉप पैरा इस्लाम एक निराकार ईश्वर को मानने और उस पर पूरा यकीन बनाए रखने पर ज़ोर देता है स्टॉप ईश्वर पर मजबूत भरोसा दुनियावी ज़िंदगी में भी हमें बहुत सी परेशानियों से बचाता है और सुकून देता है स्टॉप ईश्वर के आखिरी पैगंबर ने कहा कॉमा एक ईश्वर पर यकीन करने से वह जो व्यक्ति के दिल में मजबूती से रहता है स्टॉप यानी इंसान को यह एहसास बना रहता है कि कोई सर्वशक्तिमान सत्ता है कॉमा जो उसके हर एक कर्म पर नज़र रखती है और उसके हर गलत कर्म पर सज़ा देने की ताकत रखती है स्टॉप यह यकीन इंसान को बहुत सी बुराइयों से बचाता है स्टॉप।